जब से यूपी में डबल इंजिन की सरकार बनी है तब से यूपी में भी इस दिशा में तेजी से काम हो रहा है। विशेश कर यूपी में जिस प्रकार कानून व्यवस्ता की स्थिती सुधरी है उसे व्यापारियों का भरोसा लोटा है। जन्ता का विश्वास योगी जी की सरकार पर है और जैसे उद्योग जगत के साथी अपने अनुभव के आधार पर अभी उत्तर प्रदेश की सराना कर रहे थे हैं। मैं सांसत के नाते अपने अनुभव बताता हूँ। कभी हमने कोई उत्तर प्रदेश के अडिमिस्ट्रेशन से निकर से नहीं देखा था। कभी मुख्यमंत्रियों की मीटिंगों में लोग आया करते थे तो वहां के एजंडा कुछ अलग होते थे। लेकिन एक सांसत के रुप में जब मैं यहां काम करने लगा तो मेरा विश्वास अनेक गुना बढ़ गया कि उत्तर प्रदेश क्या बिरोक्रसी उत्तर प्रदेश के अडिमिस्ट्रेशन में वो ताकत है जो देश उनके पात चाहता है। जो बात उद्ध्योग जगत के लोग कह रहे थे एक सांसत कहनाते हैं। मैंने स्वयम ने इस सामर्थ को अनुभव किया है। और इसलिए मैं यहां सरकार के सभी विरोक्रसी सरकार के छोटे मटे हर व्यक्ति को यह जो मिजाज उनका मना इसके लिए बढ़ाई देता हूं का अभिनंदन करता हूं। साथियों आज यूपी की जनता ने 37 साल बात किसी सरकार को फिर से सत्ता में वापस लाकर अपनी सेवे का जिम्मदारी सौपी है। जातियों उत्तर प्रदेश में भारत की पांचवे छठे हिस्से की आबादी रहती है। यानि यूपी के एक व्यक्ति के बहतरी भारत के हर छठे व्यक्ति के बहतरी होगा। मेरा विश्वास है कि यूपी ही है जो 21 सदी में भारत की ग्रोर स्टोरी को मोमेंटम देगा। और इसी दस वर्ष को आप देख लीजिए। एक उत्तरप्रेश हिंदुस्तान का बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स बनने वाला है जी। ये दस वर्ष आपको दिखाई देगा। जहां कोई न कोई खास प्रोडक्ट हो जहां इतनी बड़ी संख्या में मसमीज हो लगूत्योग हो जहां अलग-अलग मौसमों में अलग-अलग क्रशी उत्पादों अनाज, फल, सब्जियों की बहार हो जिस प्रदेश को गंगा, यमुना, सर्यू समेत अनेक नदियों का आशिरवाद प्राप्त हो ऐसे यूपी को तेज विकास से भला कौन रोक सकता है। साथियों, अभी इस बजेट में ही हमने गंगा के दोनों किनारों पर भारत सरकार की बजेट की बात कर रहा हूँ है। पाँच-पाँच किलोमेटर के दायरे में केमिकल फ्री नेचरल फार्मिंग का कोरिडूर बनाने की गोश्णा की है। डिफेंस कोरिडूर की चर्चा थो होती हैं लेकिन इस कोरिडूर की कोई चर्चा नहीं करता है। यूपी में गंगा ग्यारा सो किलोमेटर से जादा लंबी है और यहां के पचीस से तीस जिलों से होकर गुजरती हैं। आप कलपना कर सकते हैं कि नेचुरल फार्मिंग की कितनी बड़ी संभावना यूपी में बनने जा रही है। यूपी सरकार ने कुछ वर्ष पहले अपनी फूड प्रोसेसिंग नीती भी गोशित की है। मैं समता हूँ कॉर्परेट वर्ड के लिए और यहां जो उद्योग जगते ये लोग हैं उनसे मैं आगर पुरवक इस विशेव पर कहना चाहता। कॉर्परेट वर्ड के लिए इस समय एग्रिकल्चर में इन्वेस्टमेंट की एक गोल्डन ऑपर्चिनिटी है। साथ क्यों तेज विकास के लिए हमारी डबल इंजिन की सरकार इन्फरास्ट्रेक्टर इन्वेस्टमेंट और मेंडिफेल्चरिंग तीनों पर एक साथ काम कर रही है। वीडियो पसंद आया तो हमें लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।